दोस्तों आग के समय में कब किसे कौन सी बीमारी हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता ऐसे में डॉक्टर की मोटी फिश भरने से अच्छा होता है कि आप अपने शरीर को ही इतना हेल्दी बना लें कि वो अपने शरीर में प्रविश करने वाले हर प्रकार के किटानों से लड़ सक हैं आप में से कई लोग सेब केले और अनार्दे से फल खाते भी होंगे यह सबी फल आपको एनर्जी देने और कुछ समय के लिए नीरोग रखने में सहायक होते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक काला फल ऐसा भी होता है जिसके सेवन से आप अपने शरीर की बहुत सार खाना है कितना खाना है और इससे क्या-क्या फायदे होते हैं आई देखते हैं दोस्तों आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और यह वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी करना रात को 15-20 दाने काली किश्मिश को एक गिलास पानी में भीगो कर रख दें और सुबा खाली पेट किश्मिश सहीत इस पानी को गर्म कर लें पानी को छान ले और बचा हुआ किश्मिश खा लें और किश्मिश खाने के बाद उसको उपर इस गर्म गुन-गुने पानी को पी लें यह आपको दिल, दिमाग, यूरीन, किडिनी और आखों के रोग सहीत कई अन्य जटिल विमारियों से बचाते हैं चहरे पर आने वाले जुरियों को रुखता है, स्किन को टाइट और हमेशा जवाँ बनाया रखता है यानि कि आप इचे लगादार लेते रहोगे तो आप जल्दी बुढ़े नहीं होगे काली किश्मिश के सेवन के बाद शरीर की थाकान समाप्त हो जाती है और आप मानसिक और शारेदिक रूप से रिलेक्स महसुस करते हैं यह एकागरता और स्वभाव को सयमीत रखने में साहक है यह धमनियों को सुरक्षित रखता है काली किश्मिश में पोटेशियम का बड़ा स्तुरोत्त आ जाता है जो रखत वाहिकाओं को लोचदार बनाया रखता है इसके सेवन से काम करने की शक्ति कहीं गुना बढ़ जाती है दोस्तों यह बहुत ही शक्ति शाली आउसदी है आप इसे उपयोग करके जरूर देखें यह किडिनी को साफ करता है पूरे बाड़ी को डिटॉक्स करता है चेहरे पर ग्लो लाता है बैट कॉलिस्टॉल को खत् सेवन करके देखें आप इसे गर्मियों के मौसम में भी ले सकते हो और इसे पूरे साल पूरे वर्स ले सकते हो इसा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है बस शुगर के पैसेंट यानि डायबेटिक लोग इसका सेवन ना करें दोस्तों आप हमेशा हेल्दी स्वस्थ रहें यही हमारी कामना है आपको वीडियो अच्छे लगी होते से अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कर देना और होसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करके जाना अगले एपिशोड में एक नई जानकारिक साथ फिर से हाजिर होता है रोस्तों तब के लिए नामस्कार